किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप गेहूं में अंतिम स्प्रे के रूप में कौन-कौन सी खाद डाल सकते हैं जिससे कि आपकी गेहूं की फसल से लंबी बालियां ले सकते हैं, मोटी बालियां ले सकते हैं और साथ में दानों का भराव ज़्यादा ले सकते हैं। क्योंकि किसान भाइयों, अभी तक हम जो दानेदार खाद का इस्तेमाल कर रहे थे वो सिर्फ पौधे में कल्ले बढ़ाने की संख्या बढ़ा रहे थे और हमारे फसल को ज़्यादा ग्रोथ करने में लगे हुए थे। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने गेहूं की फसल से ज़्यादा पैदावार कैसे ले सकते हैं गेहूं में अंतिम स्प्रे के रूप में खाद डालकर। तो इसी टॉपिक पर बात करेंगे। हमारे वीडियो को देखते रहें और साथ में चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल घंटी ज़रूर दबा लें ताकि हमारी वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर लेंगे, जब आपकी फसल में बालियां बनना शुरू हो गई हैं, मान लीजिए कि गोभ अवस्था आ चुकी है, तो आप लोगों को वहां पे कौन सा स्प्रे करना है और कौन सी सावधानियां रखना है। तो किसान भाइयों, आप लोगों को सबसे पहले सावधानी के विषय में हम बात कर लेंगे। यहाँ पर इस समय आप लोगों को यूरिया की मात्रा बिल्कुल नहीं डालना है। यूरिया की मात्रा डालने से जो किसान भाइयों होता है, हमारे पौधे ज़्यादा बढ़ावर पकड़ लेते हैं, जिससे कि हमारी फसल हवा में गिर जाती है। तो आप लोगों को इस समय ये गलती नहीं करना है। बहुत से किसान क्या करते हैं, जब उनकी गेहूं की फसल में बालियां निकलने लगती हैं उस समय यूरिया खाद का छिड़काव कर देते हैं, जिससे कि फसल उनकी बाढ़ में पड़ जाती है, हवा हल्की फुल्की चलती है, उनकी फसल गिर जाती है। आप लोगों को एक सावधानियां ये रखनी है। दूसरी सावधानियां ये रखनी है, आपकी गेहूं की फसल में बालियां बनना शुरू हो गई हैं, गबोड़ अवस्था हो चुकी है, तो आप लोगों के खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी होना चाहिए। इस समय जो हमारी हवाओं भी तेज़ी से चलने लगी हैं, जिससे कि हमारे खेत की नमी बहुत जल्दी से सुखा देती हैं। तो आप लोगों को हल्की हल्की नमी बनाए रखना है जब तक हमारे गेहूं में सही तरीके से दानों का भराव ना हो जाए। अब बात करेंगे आप लोगों को इस समय कौन सा स्प्रे करना है, लंबी बालियां मोटी बालियां कैसे ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, यहाँ पे आप लोग फास्फोरस और पोटेशियम की मात्रा आपको डालनी है अपनी गेहूं की फसल में। आप लोगों को NPK 0 52 34 डाल लेना है। इसमें बावन प्रतिशत फास्फोरस पाया जाता है और चौंतीस प्रतिशत पोटेशियम पाया जाता है। फास्फोरस किसान भाइयों हमारी गेहूं की फसल में जड़ों को तेज़ी से बढ़ावर करता है, तो जड़ें हमारी ज़्यादा गहराई तक जाती हैं। जब ज़्यादा गहराई तक हमारी जड़ें जाएंगी तो वहाँ तक हमारी ज़मीन से पोषक तत्वों को पौधा ग्रहण करेगा और हमारा जो पौधा है मजबूत होगा, जिससे कि हमारी बालियाँ बनने में बहुत ही मदद करेगा। पोटेशियम किसान भाइयों इसी तरह काम करता है, हमारे तने को मजबूत कर देता है, जिससे कि बालियों का सही तरीके से दानों का भराव हो जाता है। अगर हमारी बालियां में दानों का भराव के समय अगर हमारा तना टेढ़ा हो जाता है तो हमारे दानों का भराव सही तरीके से नहीं हो पाता है, जिससे कि हमारे गेहूं की फसल में पिचके हुए और छोटे दानों का भराव आपको देखने को मिलता होगा। तो आप लोगों को इसका स्प्रे करना है। साथ में आप लोगों को बोरोन ले लेना है 20 प्रतिशत वाली, जिसकी मात्रा आपको 100 ग्राम लेना है। इसको भी साथ में मिलाकर स्प्रे कर देना है, जिससे कि आपकी गेहूं में बालियों का जो है परागण सही तरीके से हो जाएगा, आपकी जो पैदावार है वो बढ़ जाएगी। यदि किसान भाइयों आपकी गेहूं की फसल इस पीलापन दिखाई दे रहा है तो आप लोग यहां पर जिलेटेड जिंक जो 12 प्रतिशत वाली आती है, इसकी मात्रा आप लोगों को इसी के साथ में मिला के डाल सकते हैं, वो भी 100 ग्राम के ज़्यादा आप लोगों को नहीं डालना है। आपकी गेहूं की फसल हरी भरी हो जाएगी, लंबी बालियां आएंगी, मोटे दानों का भराव होगा, तो आप लोगों को बहुत ही अच्छी पैदावार मिलेगी। तो किसान भाइयों, अगर हमारी जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।